सीआरपीएफ एग्ज़ाम के लिए रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, निम्न प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? देखिए यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है कि जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगता है वही तरीका आगे हम लोग अप्लाई करते हैं, या जो जो तरीका मतलब या ये भी कह सकते हैं कि पहले का जिस प्रकार दूसरे से संबंध होता है वैसा ही तरीका हम लोग लगा के आगे का निकालते हैं। जैसे कि इसमें देखिए आपका क्या हो जाएगा, कबूतर जो होता है वो क्या होता है, शांति का प्रतीक होता है। उसी प्रकार उसी प्रकार सफ़ेद झंडा जो होगा वो किसका प्रतीक होगा, ऑप्शन सी आत्मसमर्पण का प्रतीक हो जाएगा। अगला है निर्देश है प्रश्न संख्या बावन से तिरपन के लिए, नीचे दिए गए विकल्पों में से विषम समूह चुनिए। विषम क्या होता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, इसमें से जो तीन ऑप्शन होते हैं वो तो आपके क्या हो जाते हैं, समान हो जाते हैं, और जो एक ऑप्शन बचता है वो अन्य तीनों से क्या हो जाता है, भिन्न हो जाता है, अलग हो जाता है, असंगत हो जाता है, विषम हो जाता है। ये सभी नाम होते हैं। तो बावन में आपका विषम कौन सा होगा, तो ये हमें दिन निकालना है। तो हम लोग एक एक ऑप्शन को चेक करेंगे। बावन में पहले ऑप्शन को चेक कर लेते हैं, एल के जे। सबसे पहले सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एल का कोड होता है बारह, के का होता है ग्यारह, जे का होता है दस। एल से के या कह सकते हैं बारह से ग्यारह बनने में क्या हुआ, एक हटा, और ग्यारह से दस बनने में क्या हुआ, एक हटा। ऑप्शन बी चेक कर लेते हैं। क्यू का होता है सो कोड सत्रह, पी का होता है सत्रह सोलह, ओ का होता है पंद्रह। सत्रह से सोलह बनने में क्या हुआ, एक हटा, और सोलह से पंद्रह बनने में एक हटा। ऑप्शन सी चेक करते हैं। डब्लू का होता है कोड तेईस, यू का कितना होता है इक्कीस, एस का होता है उन्नीस। तो देखिए तेईस से इक्कीस बनने में क्या हुआ, दो घटा, और इक्कीस से उन्नीस बनने में दो घटा। ऑप्शन डी चेक करते हैं। जेड का कोड होता है छब्बीस, वाई का होता है पच्चीस, एक्स का होता है चौबीस। छब्बीस से पच्चीस बनने में एक घटा और पच्चीस से चौबीस बनने में एक घटा। देखिए ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी सभी में क्या हो रहा है, एक एक घट रहा है, लेकिन ऑप्शन सी में आपके दो दो घट रहे हैं। तो विषम कौन सा हो जाएगा, option C is right answer. अगला देखिए तिरपन में विषम बताना है। मार्च में देखिए टोटल होते हैं इकतीस दिन, और जुलाई भी होती है इकतीस की, दिसंबर भी होती है इकतीस की, लेकिन सितंबर जो होता है वो तीस का होता है। तो विषम हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला, यदि किसी कोड भाषा में ह्यूमिडिटी को इससे लिखा जाए तो उसी सांकेतिक भाषा में पॉलिटिक्स को क्या लिखा जाएगा। तो सबसे पहले ह्यूमिडिटी के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, H U M I D I T by. इसको क्या लिखा जा रहा है? इसको लिखा जा रहा है यू एच एम आई फिर आई फिर डी टी बाई। अब देखिएगा इस स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, फिर M I same to same वही रहे। अब देखिए आगे के दो अल्फ़ाबेट, इनका भी क्रॉस मल्टीप्लाई, और जो लास्ट के दो अल्फ़ाबेट हैं वो बिल्कुल अपने सेम जगह पर रहे। यही तरीका हम लोग पॉलिटिक्स के लिए, पॉलिटिक्स के सारे अल्फ़ाबेट में लगाएंगे। तो पॉलिटिक्स के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, P O L I T I C S. Starting के दो अल्फ़ाबेट क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर आगे के सेम टू सेम वही जगह पर रहेंगे एल आई, फिर आगे के दो अल्फ़ाबेट क्रॉस मल्टीप्लाई, फिर लास्ट वाले सेम टू सेम वही जगह पे आपके रहेंगे। अब ये जो अल्फ़ाबेट रिसीव हुए हैं यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? Option A O P L I O P L I, फिर I T C S I T C S. Option A is right answer. अगला है दिए हुए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। शब्द है आपका साइकोलॉजी। साइकोलॉजी से आपका कौन सा शब्द नहीं बनेगा? चार ऑप्शन है। तो सबसे पहले एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। पहला शब्द है स्कूल। तो स्कूल के सारे अल्फ़ाबेट आपके साइकोलॉजी में आ रहे हैं, देख लेते हैं। एस सी, एस भी है साइकोलॉजी में, सी भी है, एच भी है, एच भी है, डबल ओ, डबल ओ भी है और एल भी है। पहला आपका बन सकता है। ऑप्शन बी देख लेते हैं, गुड। देखिए गुड में ऑप्शन लास्ट में देखिए डी अल्फ़ाबेट यूज हो रहा है जो कि साइकोलॉजी में नहीं है, तो ऑप्शन बी आपका नहीं बन सकता है। ओके, तो option B is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यदि ग्राइंडर को एक कूट भाषा में इससे लिखा जाता है तो उस कूट भाषा में रेंडर को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो सबसे पहले ग्राइंडर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, G R I N D E R. अब इनके नंबर लिख लेते हैं। जी का कोड है सात, आर का कोड कितना दिया हुआ है छः, आई का है पाँच, एन का है चार, डी का कितना है तीन, ई का कोड कितना है दो और आर का है छः। हमें निकालना रेंडर का कोड, तो रेंडर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तो देखिए आर का कोड ऊपर कितना है, छः दिया हुआ है, और लास्ट में भी देखिए छः दिया हुआ है, तो छः लिख दिया। ई का कोड कितना है ऊपर दो, तो दो लिख दिया। एन का कोड कितना है ऊपर चार, तो चार लिख दिया। डी का कोड कितना है ऊपर तीन, तो डी के नीचे तीन लिख दिया। ई का कोड कितना है दो, तो ई के नीचे दो लिख दिया। और आर का हमें पता ही है कितना है छः, तो छः सौ चौबीस तीन सौ छब्बीस।
तो option C is right answer. Next question है, यदि टैलेंट को एक कूट भाषा में लेटेंट लिखा जाए तो उस कूट भाषा में एग्जॉटिक को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो टैलेंट के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, T A L E N T, इसको क्या लिखा जा रहा है? Latent, L A T E N T. कैसे लिखा गया ये भी देख लेते हैं। देखिए ए जो अल्फ़ाबेट है वो सेम रहा, ई जो अल्फ़ाबेट है वो भी सेम रहा, एन भी सेम है, टी भी सेम है, लेकिन पहले और तीसरे का क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया। यही तरीका हम लोग एग्जॉटिक के लिए लगाएंगे। एग्जॉटिक के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, पहले और तीसरे को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ओ और एक्स, सॉरी ओ और ई हो जाएगा आपका, और बीच वाला आपका सेम रहेगा एक्स, फिर लास्ट वाले तीन जो है वो भी सेम रहेंगे, टी आई फिर सी। तो O X E, O X E T I C, तो option C is right answer. अगला है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर नंबर बताना कि कौन सा आएगा। तो हम लोग एक एक कॉलम को लेकर सॉल्व करते हैं, पहले कॉलम को, फिर दूसरे कॉलम को, लास्ट में तीसरे कॉलम को। पहले और दूसरे कॉलम में जो बड़ा बड़ा नंबर है दो सौ बावन और दो सौ चालीस, इनको निकालने का तरीका जानना पड़ेगा और वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई कर देंगे। पहले कॉलम में हमें लाना है दो सौ बावन, दो सौ बावन के ऊपर नंबर कौन कौन से हैं? नौ, सात और चार। तो इन तीनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं, नौ गुणे सात गुणे चार। इन तीनों का मल्टीप्लाई करने पर हमें क्या मिलता है? दो सौ बावन। अब है दूसरे कॉलम में दो सौ चालीस, और दो सौ चालीस के ऊपर कौन कौन से नंबर है? पाँच, छः और आठ। इन तीनों का मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो हमें क्या मिलता है? दो सौ चालीस। यही तरीका हम लोग लगाएंगे तीसरे कॉलम में, छः गुणे सात गुणे क्वेश्चन मार्क, मतलब क्वेश्चन मार्क को एक्स मान लेंगे। इन तीनों का मल्टीप्लाई करने पर हमें बड़ा नंबर मिल रहा था, तो ये किसके बराबर हो जाएगा? दो सौ दस के बराबर। तो छः सत्ते बयालीस एक्स is equal to दो सौ दस, इसे काटेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? पाँच। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर कौन सा नंबर आ जाएगा? पाँच। Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेहा ए स्थान से उत्तर की ओर तीस किलोमीटर गाड़ी चलाती है। मान लेते हैं ये स्टार्टिंग पॉइंट ए है और उत्तर दिशा ऊपर होती है। उत्तर की ओर कितना चलाती है? तीस किलोमीटर गाड़ी चलाती है। फिर दाएं ओर मुड़कर चार किलोमीटर जाती है, तो यहाँ से दाएं आपका इधर हो जाएगा, कितना जाती है? चार किलोमीटर। और फिर दाएं मुड़कर तीस किलोमीटर सफ़र करती है, तो यहाँ से आपका दायां क्या हो जाएगा? नीचे की तरफ। कितना सफ़र करती है?
तीस किलोमीटर का सफ़र करती है। प्रारंभिक स्थान तक पहुंचने के लिए उसे कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी? तो यहाँ से लेके ये दूरी बतानी है। तो देखिए ऊपर चार है तो ये भी चार हो जाएगी। तो कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी? ऑप्शन डी, चार किलोमीटर का सफ़र करना पड़ेगा। क्वेश्चन है, छः मित्र हैं A B C D E F, पूरब की ओर मुंह करके एक पंक्ति में बैठे हैं। पूरब दिशा इधर की तरफ होती है तो पंक्ति एक बना लेते हैं छः व्यक्तियों की, दो तीन चार पाँच और छः, और A B C D total हैं ई एफ तक। आगे कहता है सी बीच में है ए और ई के। अगर हम लोग ए को इधर बैठा दें, ई को इधर बैठा दें तो सी बीच में आ जाएगा दोनों के। आगे कहता है बी ई के निकटतम दाएं है, बी जो है ई के निकटतम दाएं, तो ई का निकटतम दाएं नीचे की तरफ होगा तो बी आपका इधर आ जाएगा। आगे कहता है लेकिन सी लेकिन डी के बाईं ओर है, तो अगर डी यहाँ पर होगा तो डी के दाईं ओर ऊपर हो जाएगा, तो डी के दाईं ओर क्या हो जाएगा बी। आगे कहता है एफ दाएं छोर पर नहीं है, दाएं छोर मतलब नीचे की तरफ नहीं है, तो कहाँ होगा? ऊपर की तरफ होगा। तो ई के दाईं ओर कितने लोग हैं? तो देखिए ई इधर है, ई का दायां आपका किधर हो जाएगा? नीचे की तरफ। तो ई के दाईं ओर कौन कौन है? वी और डी। कितने लोग हैं? दो लोग हैं। तो option B is right answer. और आज का लास्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक आरोही क्रम दर्शाएगा? आरोही मतलब छोटे से बड़े, तो इसके लिए कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन सी। पहले देखिए जंगल होगा, फिर जंगल के बाद जंगल में वृक्ष होंगे, वृक्षों में क्या होगी? लकड़ी होगी, लकड़ी से फिर क्या तैयार करोगे? फर्नीचर। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।